अपना तिरंगा और किसान का जो जंडा है वोगत किसान नेताओं को एक रूट बनाई गई थी जिस रूट से उन्हें जाना था लेकिन किसान रास्ते में बेरिकेटिंग को तोड़ते हुए दिल्ली पहुचे यही नहीं किसानों ने कई ऐसे बेरिकेटिंग को तोड़ कर ट्रैक्टर के जरीए हटाया दिल्ली के अंदर दाखिल हुए कही न कहीं किसानों पर अब सवाल उठने लगे है पिछले दो महीने से किसान सांतिपूर तरीके से अंदोरन कर रहे थे लेकिन आज किसान बेकाबू हो गए किसान नेता समझाने की कोशिस करते रहे लेकिन भीड किसान नेताओं को पीछे छोड आगे निकल गए हाला कि दिल्ली पुलिस ने कहा था 5000 ट्रेक्टर से जादा नहो किसान नेताओं से मिटिंग भी लगतार हो रही थी लेकिन ऐसी नववत आई कि किसानों ने बेरियर बेरिकेटिंग कंटीनर बस हर ब्योधान को रोकनी की कोशिस को नकाम कर दिल्ली में दाखिल हुए लेकिन एक बात को किसान बार बार कह रहे थे हमें पुलिस के दिये हुए रूट नहीं चाहिए हमें दूसरी रूट चाहिए जिस रूट से किसान ब्रेकेटिंग तोड़ कर आगे बढ़े वही रूट चाहिए यानि रिंग रूट ये काफिला आसु गैस के गोले और लाठ तिरंगा फैराया यह तस्वीर लाल किलेकि है जो हम आपको दिखा रहे हैं हलकि किसानों ने कहा था इस बार तिरंगा किसान फैराएंगे और किसानों ने फैराया लाल किले के अंदर भी माहुल तनावपूर हो गई यहांello भी लाथि चार्ज हुए लेकिन किसान डटे रहे आजादी के बाद पहली ये तस्वीर है जहां पर सिंगु बॉर्डर गाजी पूर बॉर्डर टिक्री बॉर्डर पर बैठे किसान सब एक होकर लाल किले में जमा हुए हैं ये तस्वीर है किसानों की जहां हुजूम लगा हुआ है किसानों का कहना है सरकार की हर वो बात मान र लगा पाया कितनी टेक्टर परेड में इस मार्च में सामिल हुई है लेकिन इतना साफ है लाखों की संख्या में किसानों की जठा दिल्ली के सड़कों पर दिखाई दे रही है आईटियों के पास दिल्ली पुलिस ने आसुगैस के गोले छोड़े पुलिस से टकराव कहें ला आपको हमको दिल्ली के लाल के लिए पहुँचना था हमको ट्रेक्टर प्रेट करना था हम चलते चले आये गलती बश ट्रेक्टर दूसरी रूट पर मुड़ गया किसानों का ये भी कहना है जिस पुलिस जगा जगा खड़ी रहती तो हमें बताती हमें इस रास्ते से जाना है तो उसी रूट को follow करते कुछ लोग दिल्ली आये नहीं हैं इसलिए रास्ते भटक गए हैं और इसी के साथ समाज राजनीती से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहे प्रहार टाइम